सुलेमान के स्रेष्टगीत अध्याए एक, वह अपने मुह के चुम्बनों से मुझे चुमे, क्योंकि तेरा प्रेम दाखमदु से उत्तम है, तेरे भाति-भाति के इत्रों का सुगंध उत्तम है, तेरा नाम उंडेले हुए इत्र के तुल्य है, इसलिए कुमारिया तुझसे प्रेम रखती है, मुझे खीच ले, हम तेरे पीछे दवडेंगी, राजा मुझे अपने महल में ले आया, हम तुझ में मगन और आनंदित होंगी, हम दाखमदु से अधिक तेरे प्रेम की चर्चा करेंगी, वे सच्चे मन से तुझसे प्रेम रखती है, हे यरुशलेम की प और सुलेमान के परदों के तुल्य हूँ, मुझे इसलिए न देख कि मैं काली हूँ, मैं धूप से जुलज गई, मेरी मा के बच्चे मुझसे अप्रसन न थे, उन्होंने मुझको ताक की बारियों की रखवाली के लिए नियुक्ति किया, परंतु मैंने अपनी निज़दा कि बारि की रखवाली नहीं की, है मेरे प्रान प्रीय, मुझे बता, कि तु अपनी भेड़ बक्रिया कहां चराता है, और दो पहर को कहां बैटता है, क्योंकि मैं तेरे संगियों की भेड़ बक्रियों के पास क्यों, घुंगट काड़े हुए, चलू फिरू, हे स्तिरियों म पास अपनी बक्रियों के बच्चों को चरा. हे मेरी प्रिया, मैंने तेरी उपमा फिरोन के रथों से जुते हुए घोडों से दी है. तेरा कश्ट सोने की सिकडियों के बीच, तेरा काल, काले केशो और रतनों की पंक्तियों के बीच क्या ही सुन्दर है. हम तेरे लिए चांदी के फुलदार काटे बनाएंगे और सोने की चोटिया बनवाएंगे राजा अपनी मेज के पास बैठा रहा मेरी जटामासी की सुगंद फैल रही थी मेरा प्रेमी मेरे लिए लोहोबान की गठ्ठी के समान है जो राद भर मेरी चांदियों के बीच में पड़ा रहता है मेरा प्रेमी मेरे लिए मेहंदी के फुलों के गुच्छा जैसा है जो एनगदी की दाक की बारियों में होता है तू सुन्दरी है हे मेरी प्रिया तू सुन्दरी है तेरी आखे कबुतर की से है ही मेरे प्रेमी तू सुन्दर और मनभावना है और हमारा बिचोना भी हरा है हमारे घर की कडिया देवदार की और हमारी छट के बरगे सनोबर के है